वापस उनकी सीमा में उनसे किसी तरह का कोई डामेज नहीं हुआ है PTI ने ये पुष्टी कर दिया है कि पाकिस्तानी विमानों से भारत में कोई नुकसान नहीं हुआ पहली पुष्टी है दूसरी पुष्टी है पीचाय के हवाले से कि किसी भी तरह का कोई नुकसान पाकिस्तान के ये विमान भारत को नहीं पहुच्चा पाए है इन्होंने एर स्पेस का उलंगन किया लेकिन हम आपको बता दें पीचाय की रिपोर्ट ये साब बता रहे हैं कि उनको इमीडियेटली वापस खदेर दिया गया उनकी सीमा में पाकिस्तानी विमानों ने पहले से हवा में हमारे जो जेट्स पेट्रोलिंग कर रहे थे एर पेट्रोलिंग उन्होंने देखा इन पाकिस्तानी विमानों को और तुरंत उन्हें खदेर कर भारतिये वायू सीमा से बाहर कर दिया तो एक तरह से भारत का जो High Alert है और भारत की चाक्षवबन विवस्था वो काम आई, भारत ने जिस तरह से इंटिन जेट्स को एर पेट्रोलिंग पर लगा रखा था, वो काम आई है और पाकिस्तानी विमानों से भारत में किसी तरह का कोई नुकसा नहीं हुआ है, कोई Casualty की विमान हैं ये नहीं कर पाएं इन्हें भागने पर मजबूर कर दिया भारतिये विमानों ने इंडियन जेट्स ने जो उस वक्त एर पेट्रोलिंग कर रहे थे हवा में मौझूद थे पाकिस्तान की किसी भी तरह की ऐसी नापाक हरकत पर नज़र रखे हुए थे और इसी का फ आया है ये घुस पैठी ये विमान मू की खाकर भागने पर मजबूर हुए एबीपी नियूस पर इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर है भारत ने पाकिस्तानी विमानों को खदेड दिया है जमो कश्मीर के पुन्च और राजोरी सेक्टर्स में फार्तिये अर्स पेस का उ पुरू ने पाकिस्तान के घुस पैठी विमानों को जरा भी डैमज नहीं करने दिया रिपीच करदू में कोई कैजवल्टी नहीं हुई है किसी तरह के नुकसान की